हेलो मेरी देसी चटोरों, कैसे हैं आप सब? नॉर्मल वाली काजू कतली तो हमने बहुत खाई है आज हम बनाएंगे केसर वाली काजू कतली जो बहुती टेश्टी और बहुती अच्छे फ्लेवर में बनती है अगर आपको मेरी रेसीपी पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करना और मेरी चनल को सब्सक्राइब करना ना भूले रेसीपी को एंड तक जरूर देखे आपको एक टिप्स जानने को मिलेगा काजू कतली बनाने के लिए सबसे पहले हमें 500 ग्राम चिल्ड काजू लेने होंगे काजू को मैंने लगबग 20-25 मिनट के लिए फ्रीजर में रख दिया था जिससे की इसका पीस्ते टाइम टेल रिलीज ना हो और हमेशा ये ध्यान रखे काजू हमेशा अच्छी क्वालिटी के ही यूज करें पुराने काजू में स्मेल आती है तो हमेशा फ्रेश ही काजू यूज करें अब हम एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें थोड़े थोड़े करके काजू डालके एक स्मूध सा पाउडर रेडी करेंगे काजू को पीछने के बाद उसे चलनी से जरूर छान लें चिस्से के हमें स्मूध पाउडर मिले काजू का पाउडर बनकर रेडी है अब हम एक पैन लेंगे उसमें लगबग 450 ग्राम चीनी डालेंगे हमने 500 ग्राम काजु लिये हैं तो हम थोड़ी सी कम चीनी यूज करेंगे अगर आपको मीठा ज्यादा पसंद है तो आप 500 ग्राम चीनी ले सकते हैं अब हम इसमें पानी एड़ करेंगे चीनी से थोड़ा गम लगबग 400 ग्राम अब हम पैन को गैस पे रखेंगे और स्लेम को लो रखेंगे और हम 180 बनाएंगे हमें सुगर सीरप को चलाते हुए 180 रेड़ी करनी है हमें चासनी को ज्यादा नहीं पकाना है अगर हम ज्यादा पका देंगे तो पानी काजू के अंदर नहीं जाएगा और काजू कतली रूखी रूखी बनेगी तो इसलिए हमें इसे लगबग आधेतार तक ही पकाना है जब आधेतार की चासनी बन जाए तो इसमें केसर एड़ करें केसर को मैंने पहले ही गरम दूद में भीगो दिया था जिससे इसका कलर अच्छा आए और फ्लेवर भी हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके काजू पाउडर एड़ करते जाएंगे हमें एक साथ काजू पाउडर नहीं डालना है नहीं तर लम्स पढ़ जाएंगे गैस की फ्लेम को लोग पे रखेंगे और कंचिनूसली चलाते रहेंगे नहीं तो नीचे चिपक सकता है जब काजू का पेस्ट गाढ़ा हो जाए तो इसमें दो चमच देसी गी एड़ करेंगे और इसे फिर से कंचिनूसली चलाते रहेंगे हमें इसे तब तक चलाना है जब तक कि ये पैन से अलग न हो जाए जब ये पक जाएगा तो ये अपने आप ही पैन से अलग होने लग जाएगा हम काजू के डो को एक बटर पेपर पे निकाल लेंगे और अच्छे से मसल लेंगे और चारो तरफ अच्छे से फैला देंगे अब हम बेलन को थोड़ा सा घी वाला करके इसे अच्छे से रोल कर देंगे हमें थिकनेस उतनी रखनी है जितनी हमें चाहिए अब हम साइड्स को कट करके अलग कर देंगे सिल्वर वर्क लगा के हम इसे अच्छे से गानिश कर लेंगे अब हम इसे डाइमन शेप में कट कर लेंगे आप अपनी चॉइस के अनुसार कोई भी शेप काट सकते है हमारी केसर वाली काजू कतली बनकर रेडी है अगर आपको मेरी रेसेपी पसंद आए तो प्लीज मेरी रेसेपी को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और ऐसी ही इजी रेसेपी के लिए मेरे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आज का स्पेशल टिप्स यह है कि काजू कतली को कभी भी फ्रीज में ना रखे ये बहार भी खराब नहीं होती है फ्रीज में रखने से ये चिप चिपी हो जाती है तो प्लीज फ्रीज में ना रखे थैंक यू फॉर वाचिंग